और यह देखे सीधी तस्वीर प्रधान मंत्री पहुंच गए हैं कुछी देर में वोटिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी अब शार दोस्तों आज मौनसुन सत्र का प्राडब हो रहा है गर्मी के बाद पहली वर्षा एक नई सुगंद मिट्टी में भर देती है वैसे ये मौनसुन सत्र जीएश्टी की सफल वर्षा के कारण पुरा सत्र नई सुगंद और नए उमंग से भरा हुआ होगा जब देश के सभी राजनितिक दल सभी सरकारे सिर्फ और सिर्फ राष्टहित के तराजू पर तोल करके निर्णे करती है तो कितना महत्वपूर राष्टहित का काम होता है वो जीएश्टी में सफल और सिद्ध हो चुका है ग्रोइंग स्टॉंगर टुगेदर यह जीएश्टी स्पिरीट का दूसरा नाम है यह सत्र भी उस जीएश्टी स्पिरीट के साथ आगे बढ़ें इस सत्र अनेक रुप से महत्वपूर है 15 अगस्त को आजादी के साथ दशक की आत्रा हम पूलन कर रहे हैं 9 अगस्त को सत्र के दर्म्यान ही अगस्त क्रांती के 75 साल हो रहे हैं क्वीट इंडिया मूवमेंट के 75 साल का यह आउसर है यही सत्र है जब देश को नए राष्टपती और नए उपराष्टपती चुनने का आउसर मिला है एक प्रकार से राष्ट जीवन के अत्यनत महत्वपून घटनाओं से भरा हुआ यह कालखंट है और इसलिए स्वाभाविक है कि देश वाच्चियों का ध्यान हमेशा की तरह इस मौनसुन सत्र पर विशेश रहेगा जब हम मौनसुन सत्र का प्रारम कर रहे हैं तो उसके प्रारम में हैं हम देश के उन किसानों को नमन करते हैं जो इस रुत्व में कठोर परिश्रम करके देश वाच्चियों के खाद्य सुरस्च्चा का इंतजाम करते हैं और उनी को नमन करते हुए यह सत्र का प्रारम होता है इस मौनसुन सत्र में मुझे विश्वास है कि सभी राजनितिक दल सभी मान्य साउसद्गन राष्ट हीत के महत्वपूर्ण फैस्टले ले करके उत्तम स्तर की चर्चा करके हर विचार में वेल्यू एडेशन करने का प्रयास हर व्यवस्ता में वेल्यू एडेशन का प्रयास हम सब मिल करके करेंगे ऐसा मेरा पुरा विश्वास है आप सबका बहुत बहुत धन्वाद